चलिए देखते हैं इस प्रश्न में प्रश्नावली तीन दशमलव तीन का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या था कि दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। तो आइए देखते हैं हम इसको किस तरह से करते हैं। हमें हमें पहले एक संख्या को मानना पड़ेगा। तो लीजिए, माना पहली संख्या x, हमने पहली संख्या x ले लिया, दूसरी संख्या है y, क्योंकि दो संख्याएं थी तो पहली संख्या को x मान लिया और दूसरी को हमने y मान लिया। अब प्रश्नानुसार एक, मतलब पहली बार प्रश्न ने क्या कहा, उसने कहा कि दो संख्याओं, ये जो हमने माना है, उनका अंतर 26 है। तो अंतर माने क्या होता है, माइनस। तो पहली संख्या में से हमने दूसरी संख्या को घटा दिया, इन दोनों का अंतर कितना हो गया, 26। और इसी तरह से ये बन गया दो चर वाला रैखिक समीकरण। ठीक है जी, अब हमें ढूंढना है दो चर वाला रैखिक समीकरण, इसका युग्म जोड़ा। आइए चलते हैं प्रश्नानुसार दो में। प्रश्न में आगे क्या पूछा गया था, प्रश्न कहता है कि पहली संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। जी हां, पहली संख्या x दूसरी संख्या की तीन गुनी है। अगर दो गुना होता तो दो वाई, तीन गुना तीन वाई, चार गुना चार वाई। तो हम इस तरह से समझेंगे, पहली संख्या जो है वो दूसरी संख्या की तीन गुनी है। तो यहां से समीकरण कैसे बनेगा, x minus तीन वाई को हम इधर लाएंगे, x minus three y and equal to zero. और ये देखिए, ये बन गया दो चर वाला रैखिक समीकरण। अब ये दोनों बन गए आपस में दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, जो कि हमारी एक्सरसाइज का नाम भी है। अब इसको सॉल्व कैसे करना है ये देखिए। Now we have two equations, first is x minus y equal to 26, equation number one, and second is x minus 3y equal to 0, equation number two. Now it's up to you, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि हमने प्रतिस्थापन विधि पढ़ी थी, हमने विलोपन विधि पढ़ी थी और हमने थर्ड वज्र गुणनफल विधि पढ़ी थी। जो भी मेथड आप लगाना चाहो, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसमें मेथड लगाएंगे एलिमिनेशन मेथड। जी हाँ, उसको हम कहते हैं विलोपन विधि। तो आप क्या करोगे विलोपन विधि द्वारा, ये मैं आपको डिस्क्राइब नहीं करूंगा पूरा क्वेश्चन, because ये पिछली वीडियो आप उसके लिए देख सकते हो। हमने जो एलिमिनेशन मेथड की वीडियो बनाई थी उसमें आपको एलिमिनेट करके हमने बताया था किस तरह से दो समीकरणों के दो जो चर होते हैं उनको इक्वल करना होता है। यहाँ पर पहले ही इक्वल है तो आप एक माइनस दो भी कर सकते हो इस तरह से, लाइक this. जब आप इसके चिन्ह चेंज करोगे, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा और ये अगेन माइनस हो जाएगा, और उसके बाद एक्स एक्स कैंसल, ये मैं वैसे ही बता रहा हूं आपको पहले ही आता है, और यहाँ पे 26 and y will be equal to 13। अब इस y का मान हम समीकरण एक में या समीकरण दो में रखेंगे और हमें वैल्यू किसकी मिलेगी, x की। x की भी मिल जाएगी और y की भी। तो x हमारी पहली संख्या हो जाएगी और y हो जाएगी हमारी दूसरी संख्या। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
आइए देखते हैं इसी एक्सरसाइज का एक अगला क्वेश्चन जो है कि क्या क्वेश्चन क्या क्या था कि दो संपूरक कोण में से एक कोण दूसरे से 18 डिग्री अधिक है। देखिए इस क्वेश्चन में एक चीज को छुपा रखा है आपसे। प्रश्न अनुसार आपको लगता है कि एक ही दिया, एक नहीं दिया। क्या कहा उसने? दो संपूरक कोणों में से एक कोण दूसरे से 18 अधिक है। तो हम संपूरक के ऊपर जाएँगे। संपूरक क्या होता है? आपने आठवीं में, नाइन्थ में पढ़ा होगा, पूरक भी पढ़ा था, संपूरक भी। पूरक वो कोण जो दो कोण मिलकर पूरा करते हैं 90 डिग्री को, उसको हम कहते हैं पूरक कोण। और जो दो कोण मिलकर 180 पूरा करते हैं 180 डिग्री, उसको कहते हैं संपूरक कोण। तो हमें प्रश्न अनुसार यहीं से एक पकड़ना है। आइए देखते हैं किस तरह से कि माना पहला, और मैंने ब्रैकेट में बड़ा भी लिख लिया। बड़ा क्यों लिखा? क्योंकि बड़े और छोटे की यहाँ पर बात आई है, तो क्यों ना हम कंफ्यूज ना हो, इसलिए पहले ही हमने पहले कोण को बड़ा भी मान लिया। माना पहला कोण या बड़ा कोण हम मान लेते हैं एक्स डिग्री, और दूसरा छोटा कोण कितना हो जाएगा हमारा वाई डिग्री। दो कोण हो गए अलग अलग। अब प्रश्नानुसार मैंने शॉर्टकट में लिखा है प्र, प्रश्नानुसार एक, पहली बारी में उसने क्या कहा, हमें अपने आप प्रश्नानुसार बनाना है। उसने कहा संपूरक, तो हम कहेंगे कि x प्लस वाई, क्योंकि दो कोण है तो दो कोणों को जोड़कर संपूरक 180 डिग्री बनता है। ये क्वेश्चन आपको अपने दिमाग से निकालना है। This is the amazing style, ये अमेजिंग स्टाइल से आपने ढूंढना है। तो ये बन जाएगा संपूरक। मैंने यहाँ रीजन दे दिया आपके लिए कि 180 क्यों किया, क्योंकि दो कोणों का योग कैसा है, संपूरक है। प्रश्न अनुसार एक, हमारा समीकरण एक क्लियर हो गया। नाउ अब चलते हैं प्रश्न अनुसार दो के ऊपर। उसने क्या कहा कि एक जो कोण है वो दूसरे कोण से 18 डिग्री अधिक है। तो लेट बड़ा कोण, हमने बिगर कोण लिया है, बड़ा कोण जो है वो छोटे कोण से 18 अधिक है, तभी हुआ ना बड़ा, क्योंकि छोटे कोण में 18 जोड़ना पड़ेगा। सो बड़ा कोण कौन था, एक्स, छोटा कोण कौन था, y plus eighteen. And now it will become x minus y, y को इधर लाएँगे ना, बराबर है 18। ये बन गया समीकरण दो। अब ध्यान से देखो, समीकरण एक दो चर वाला रैखिक समीकरण और समीकरण दो दो चर वाला रैखिक समीकरण, एंड now it becomes युग्म। मैंने इन दोनों समीकरणों को इस तरह से लिख लिया, x plus y one eighty and x minus y eighteen, समीकरण वन, समीकरण two. Now it is up to you, आपने खुद चूज करना है। I again suggest you that use elimination method. आपने एलिमिनेशन, हाँ, देखिए विलोपन विधि से इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। पहला था x plus y one eighty and x minus y one eighteen degree only खाली। देखिए यहाँ पर y और y बराबर है तो हम इसको प्लस और माइनस यहाँ पर भी काट सकते हैं, लेकिन मैंने आपको दूसरे तरीके से समझाया कि वन माइनस टू करने पर यदि समीकरण एक में से देखिए ना, यहाँ पर x है, यहाँ पर भी x है, दोनों वेरिएबल एक जैसे हैं, यदि इनके चिन्ह भी एक जैसे हैं, अगर इनको घटाना पड़े तो क्या होगा, तब हम चिन्ह चेंज करने, इसीलिए मैंने माइनस उठाया है, प्लस तो आप सिंपली कर भी सकते हो। इसका चिन्ह प्लस था, क्या हो गया, माइनस, ये माइनस था क्या हो गया प्लस, ये प्लस था ये क्या हो गया माइनस। अब देखिए एक प्लस है एक माइनस, ये दोनों कैंसिल हो गए। Y प्लस था y प्लस था तो y और y टू वाई हो गया और इक्वल का इक्वल आ गया। 180 में से जब 18 माइनस करेंगे तो हमारे पास आता है 162 and now y equal to 162 upon two. इसको जो हमने कैंसिल किया तो y कितना है हमारे पास इक्यासी डिग्री, क्योंकि ये कोण था हमने डिग्री में लिखा। अब क्या करेंगे, y का मान समीकरण एक में या दो में, जो आपकी इच्छा है, जहां मर्जी आप रख लो, मैंने एक में रखा है। X plus y equal to one eighty, पहले मैंने समीकरण एक लिखा, उसके बाद x y की जगह इक्यासी बराबर है ये और x बराबर है एक सौ अस्सी, ये जो परे चला गया तो माइनस हो जाएगा और x बराबर है निन्यानवे। हमारे पास दोनों निकल गए, x भी और y भी। पहले हमने बड़ा कोण या छोटा कोण माना था, अब देखो पहले बड़ा कोण हमने x माना था तो बड़ा निन्यानवे है, छोटा कोण y था तो वो कितना है 81। हम चेक करते हैं इसको कि हमारा क्वेश्चन सही है या गलत। तो आपको पता है कि दो जो संपूरक कोण होते हैं उनका योग कितना होना चाहिए 180। x प्लस वाई, देखो x 99 और 81, इनका जब योग हमने देखा तो 9 और 1 10, 9 और 8 17 और 1 18, जो कि 180 होता है, इसीलिए हमारा क्वेश्चन कैसा है बिल्कुल राइट। तो थैंक यू. इसी तरह से और अधिक इंटरेस्टिंग मेथड से क्वेश्चन समझने के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ, that is amazing maths with Dinesh.